हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का JE CLASSES Meerut परिवार में। मेरा नाम है मोनिका पाल और आज की जो हमारी ये सेशन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है हमारे फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए, जो कि बहुत ज्यादा परेशान है interview को लेकर, क्योंकि आप सभी फाइनल ईयर में आ चुके हैं और सभी कॉलेजेस में कैंपस प्लेसमेंट के लिए कंपनियां लगातार आ रही हैं और आप में से सभी स्टूडेंट चाहते हैं कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। आप सभी का सिलेक्शन आपकी मनचाही कंपनी में हो, हर किसी का सपना होता है, क्योंकि आप सभी के लिए ये इंपॉर्टेंट मूवमेंट है। साथ ही साथ आपके साथ आपके पेरेंट्स, आपके फैमिली वाले, आपके वेल विशर भी इस मूवमेंट का इंतजार कर रहे हैं। तो कंपनी में सिलेक्शन पाना कौन नहीं चाहता, और सबसे इंपॉर्टेंट जो स्टेप होता है वो होता है interview. और interview में हर कैंडिडेट बहुत ज्यादा घबराया हुआ होता है। देखिए, हमेशा कहा जाता है कि एग्जामिनेशन और interview जितनी बार लिए जाएं, जितनी बार भले आप दे दें, लेकिन हर बार आपको नर्वसनेस होना तय है। लेकिन आप में से काफी सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि पहली बार interview देने जा रहे होंगे और वो interview के बारे में कुछ भी नहीं जानते और बहुत ज्यादा टेंशन में बैठे हैं। तो आप सभी की टेंशन को दूर करने के लिए JE CLASSES Meerut एक स्पेशल सेशन लेकर आया है, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आपको interview में जो पॉसिबल क्वेश्चन है वो कौन कौन से पूछे जा सकते हैं और आपको इन पूछे जाने वाले क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से स्मार्टली और कॉन्फिडेंट वे में देना है। साथ ही साथ अदर देन interview, interview से पहले, interview के दौरान आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है, तो बहुत ध्यान से लास्ट तक इस वीडियो को आपको देखना है। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अपने सभी साथियों को जो कि interview के लिए तैयारी कर रहे हैं उन सभी को जरूर शेयर करें ताकि उनको भी इसका फायदा मिल सके। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि interview में जाने से पहले आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना होता है। देखिए, हम सभी इस बात की टेंशन में रहता है कि interview में हमसे क्या पूछा जाएगा, उसका आंसर हमें कैसे देना है। लेकिन interview से पहले जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होता है आपका सी वी। तो जो आपका करिकुलम विटे है, जिसे आप रिज्यूमे भी कहते हैं, तो आपका सी वी या कह लीजिए रिज्यूम जो होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। बेसिकली किसी भी कैंडिडेट का पूरा जो प्रोफाइल है, यानी उसका एजुकेशनल प्रोफाइल, उसने क्वालिफिकेशन में क्या क्या किया, उसकी टेक्निकल क्वालिफिकेशन क्या है, एक्स्ट्रा करिकुलर उसने क्या किया, या अदर देन टेक्निकल और एजुकेशनल एक्टिविटी उसने कोई अदर कोर्सेज किए हैं या नहीं किए हैं, उसकी पर्सनैलिटी के बारे में, उसकी पर्सनल डिटेल्स, यानी कि उनके पेरेंट्स का नेम, उनका प्रोफेशन, और वो मैरिड है अनमैरिड है, नेशनैलिटी, उनका डेट ऑफ बर्थ, ये पर्सनल डिटेल्स भी सी वी में मेंशन होती हैं।
इसके अलावा आपकी पर्सनैलिटी को जानने के लिए उसकी स्ट्रेंथ और वीकनेस भी इसमें मेंशन होती है, यानी आपकी पर्सनैलिटी में पॉजिटिव पॉइंट कौन कौन से और नेगेटिव पॉइंट्स कौन से हैं ये भी आप मेंशन करते हैं। तो सीवी जो है हमारा काफी हद तक कैंडिडेट के बारे में बहुत कुछ कह जाता है। तो आपका सीवी जो है बहुत स्ट्रांग होना चाहिए और बहुत अट्रैक्टिव होना चाहिए। तो आपको पहली चीज ध्यान रखनी है कि आपका जो सीवी या रेज्यूमे हो वो कैसा हो, अट्रैक्टिव हो। अट्रैक्टिव बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है कि जो सीवी का लेंथ है बहुत ज्यादा शॉर्ट ना हो और सीवी का लेंथ बहुत ज्यादा ना हो, क्योंकि आप सभी फ्रेशर कैंडिडेट हैं, पहली बार interview देने जा रहे हैं, आपको इससे पहले कोई टेक्निकल एक्सपीरियंस नहीं है, तो आपके पास अपने सीवी में लिखने के लिए बहुत सारी बातें नहीं है। तो आप क्या करें, जो सीवी का लेंथ रखें ना बहुत ज़्यादा शॉर्ट रखें ना बहुत ज़्यादा लेंथी रखें। आप सीवी का जो लेंथ रखें वो मीडियम रखें। कोशिश करें कि आपका सीवी दो पेपर्स में, दो पेजेस में मेंटेन हो जाए। सीवी में मेंशन आपको क्या क्या करना है, आप अपने बारे में यानी अपना नाम लिखेंगे, आपका जो भी कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है यानी आपकी कम्युनिकेशन डिटेल की कहाँ से आपसे बातचीत की जाए, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपकी ईमेल आईडी और आपका रेजिडेंशियल एड्रेस, वो आप टॉप ऑफ the CV पर मेंशन करते हो। इसके अलावा आप अपना ऑब्जेक्टिव बताते हैं कि आपका जिंदगी में ऑब्जेक्टिव क्या है। अक्सर बच्चे क्या करते हैं, जो बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं, ऑफनली मैंने भी नोटिस किया है कि क्या करते हैं, किसी भी साइबर कैफे वाले के पास जाते हैं और कहते हैं भैया मेरा एक सीवी बना दो, और भैया क्या करते हैं एक ही फॉर्मेट सारे बच्चों को वही फॉर्मेट चेप देते हैं। तो पता चला जितने दस कैंडिडेट आए हैं उन सभी का ऑब्जेक्टिव सेम है। तो ऐसे ना करें, आपका जो ऑब्जेक्टिव है, आपका जो उद्देश्य है जिंदगी में, वो आपको पता होना चाहिए और आप वही ऑब्जेक्टिव अपने सीवी में भी मेंशन करें। इसके अलावा आप अपने सीवी में जो भी एजुकेशनल डिटेल मेंशन करते हैं उनमें ध्यान रखें कि आप सारी चीज उसमें एलाबोरेट करें। आप बताएं कि आप कौन से स्कूल से पढ़े हुए हैं, कौन से ईयर से पढ़े हुए हैं, कौन सी कितनी परसेंटेज या कितना सी जी पी ए आपने स्कोर किया है, तो आप अपनी एजुकेशनल डिटेल अच्छे से मेंशन करें। इसके अलावा आपके डिप्लोमा की जो डिटेल है, यानी आप जो भी इंजीनियरिंग कोर्स कर रहे हैं, जिस भी ब्रांच से आप रिलेटेड है, उसमें आप अपना ब्रांच, अपना ईयर, अपना कॉलेज का नेम और अपना परसेंटाइल जरूर मेंशन करें। इसके अलावा आप अपनी और भी बहुत सारी नॉलेज को उसमें मेंशन कर सकते हैं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट जिनको कंप्यूटर नॉलेज होती है, आपको क्या क्या चीज़ें आती हैं, जैसे बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर अगर आपको आता है तो उसमें वो भी मेंशन करें। बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर में आपको क्या क्या आता है, यानी कि आपको वर्ड आता है, एक्सेल आता है, पावर पॉइंट आता है, तो ये आप जरूर मेंशन करें। अगर आपने टाइपिंग का कोर्स किया हो तो आप अपनी हिंदी इंग्लिश टाइपिंग मेंशन करें, that you are capable to do Hindi typing और you are capable to do English typing. उसमें आप वर्ड्स पर मिनट भी लिख सकते हैं, यानी आप कितने वर्ड्स पर मिनट यानी स्पीड जो है आपकी वो भी मेंशन करें। इसके अलावा कुछ ऐसे कैंडिडेट होंगे जिन्होंने ऑटोकैड का कोर्स शायद किया हो या इससे रिलेटेड और किसी तरह का टेक्निकल कोर्स किया हो, तो आप वो जरूर मेंशन करें उसमें कि आपने ये ये कोर्सेज भी किए हैं।
ये आपकी अदर क्वालिफिकेशन में आ जाता है, यानी जितने भी डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्सेज होते हैं वो आप मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे डिप्लोमा में बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपका समर ट्रेनिंग या वोकेशनल ट्रेनिंग जिसे कहते हैं। तो आपका समर ट्रेनिंग का, आपने समर ट्रेनिंग कहाँ से की, तो आप लिखेंगे कि आपने फोर वीक की समर ट्रेनिंग की इस पर्टिकुलर जगह से जहाँ से भी आपने की है। उसके अलावा आप क्या मेंशन कर सकते हैं, अपने प्रोजेक्ट के डिटेल मेंशन कर सकते हैं। प्रोजेक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, हालांकि आप सभी इसको सीरियसली नहीं लेते, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो आप अपने सीवी में अपने प्रोजेक्ट की डिटेल भी मेंशन कर सकते हैं कि आपने फाइनल ईयर में किस पर्टिकुलर टॉपिक ऑफ प्रोजेक्ट पे काम किया है, तो अपने प्रोजेक्ट की डिटेल आप मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने ड्यूरिंग the diploma कुछ इंडस्ट्रियल विजिट्स किए हैं जो कि आपके कॉलेज कैंपस द्वारा अरेंज की जाती है, तो आपने अगर कोई इस तरह की विजिट की है, इंडस्ट्रियल विजिट, वो भी आप मेंशन कर सकते हैं। तो देखिए कितनी सारी चीजें आपने की है। एक्चुअली हम अपने बारे में नहीं जानते, बाकी अपने सारे में अपने आसपास के लोगों के बारे में बहुत जानते हैं। तो कहा जाता है कि पहले अपने बारे में जानिए, बाकी सब तो गूगल पर अवेलेबल है। तो आपको अपनी पर्सनैलिटी के बारे में सारी चीजें पता होनी चाहिए, यानी आपने अपनी क्वालिफिकेशन में भी बहुत सारी चीजें की हैं। आपने टेंथ ट्वेल्थ जो भी किया है, आपने डिप्लोमा किया है, आपने प्रोजेक्ट पे काम किया है, आपने समर ट्रेनिंग भी अटेंड करी है, आपने इंडस्ट्रियल विजिट करी है, या आपने किसी तरह की कोई अप्रेंटिसशिप की है, तो वो भी आप उसमें मेंशन कर सकते हैं। ये सारी चीजें आप उसमें मेंशन करेंगे। आप चूंकि एक्सपीरियंस, आप में से कुछ कैंडिडेट ऐसे होंगे जो शायद पहले काफी पहले डिप्लोमा पास आउट कर चुके हैं और उन्होंने इससे पहले कहीं जॉब भी की हो, पहली बार interview देने ना जा रहे हो, तो आप अपना एक्सपीरियंस भी मेंशन कर सकते हैं। और अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो आप उसमें मेंशन कर सकते हैं कि आप फ्रेशर हैं, ठीक है। तो आप अपने बारे में काफी सारी चीजें बताते हैं। उसके अलावा दो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आते हैं। क्या क्या आते हैं हमारे? स्ट्रेंथ एंड वीकनेस आती हैं। Strength and weakness, strength and weakness ये भी हमारे सीवी में मेंशन की जाती हैं। देखिए हर एक इंसान में आ, कुछ अच्छाइयां और बुराइयां होती हैं, और pdp जो होता है हमारा पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसमें भी बताया जाता है कि आपको अपनी पांच अच्छाइयां और पांच बुराइयां पता होनी चाहिए। और बड़े दुर्भाग्य की बात है कि अगर आपसे कहा जाए, आप सभी बाद में इस क्लास को देखने के बाद ये एक्टिविटी जरूर कीजिएगा भी कि आप एक पेपर पर अपनी पांच क्वालिटीज, यानी जो आपकी पांच अच्छी बातें हैं, यानी आपकी गुड हैबिट्स, और पांच जो आपकी बैड हैबिट्स है। मान लीजिए कि आप इंडस्ट्रियल में इंडस्ट्रियल एरिया में आप एक ऐसे पर्सन हो जिसको कोई कंपनी हायर करना चाहती है और आपको अपनी पांच अच्छाइयां पांच बुराइयां बना बतानी है, तो यकीन मानिए आप अपनी पांच बुराइयां आसानी से लिख देंगे, लेकिन आप अपनी पांच अच्छाइयां ढूंढ नहीं पाएंगे। तो कोशिश करें इस तरह की एक्टिविटी आप करें ताकि आपको पता हो कि आपके अंदर गुड हैबिट्स क्या है। गुड हैबिट्स में ये नहीं कि मैं डेली नहाता हूँ या मैं अच्छे से बातचीत करता हूँ, ये नहीं। आपने क्या क्या गुड हैबिट्स हो सकती हैं, आपका कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छा है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा है, आप सेल्फ कॉन्फिडेंट हैं, आप सेल्फ मोटिवेशन की थ्योरी पर काम करते हैं, यानी आपको मोटिवेशन के लिए एक्सटर्नल फैक्टर की जरूरत नहीं होती, अगर खुद गिरते हैं तो खुद ही संभल जाते हैं। तो ये हमारे फैक्टर्स हो सकते हैं। भाई आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा है, आपकी टेक्निकल नॉलेज बहुत अच्छी है, ये सब हमारे क्या होते हैं, गुड हैबिट्स में कह लीजिए हमारे स्ट्रेंथ में आते हैं। आपका टीम वर्क बहुत अच्छा है, आप लोगों के साथ जल्दी घुल मिल जाते हैं, ये सारे हमारे क्या है, स्ट्रेंथ्स हैं। वीकनेस क्या क्या हो सकती है, वीकनेस आपकी क्या हो सकती है, जैसे नॉर्मली आप सभी क्या है, आप सभी जो डिप्लोमा होल्डर Students हैं उनकी मोस्ट ऑफ the time ये प्रॉब्लम होती है कि भाई कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है, हमारा स्पोकन पार्ट अच्छा नहीं है, तो इसको आप मेंशन ना करें। आप वीकनेस अगर मेंशन करें तो कम मेंशन करें, आप अपनी स्ट्रेंथ ज़्यादा शो करें, वीकनेस कम मेंशन करें, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लिख सकते हैं, जैसे कि इसमें स्ट्रेंथ में पंचुअल होना भी बहुत अच्छी एक आदत मानी जा सकती है। वीकनेस में आप अपनी एक दो वीकनेस मेंशन कर सकते हैं, ज़्यादा आपको मेंशन नहीं करनी है। तो कुल मिला के जो करिकुलम विटे या रिज्यूमे आपका होता है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। एग्जामिनर या कह लीजिए जो इंटरव्यूअर है, इंटरव्यूअर रूम में एंटर होने से पहले पहले आपके सी वी को जरूर देखता है, तो सी वी से ही काफी सारी जानकारी जानकारी आपकी पर्सनैलिटी के बारे में पता लग जाती है। तो सी वी आपका अट्रैक्टिव हो, बढ़िया हो, क्लियर। अब ये तो चीज थी कि आपको interview में जाने से पहले क्या तैयारी करनी है, आपका जो सी वी है, आपने जो अपना ब्यौरा दिया है वो बहुत स्ट्रांग हो। अब उसके बाद और क्या ध्यान रखना है आपको, देखिए interview में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हमारी एक और आती है वो आती है आपकी बॉडी लैंग्वेज। बॉडी लैंग्वेज में हमारी काफी सारी चीजें आती हैं। बॉडी लैंग्वेज में हमारे दो तरह के मूवमेंट आते हैं। जब आप एक जगह बैठे हो, स्थिर खड़े हो, स्थिर बैठे हो, उस तरह के जो मूवमेंट है, यानी आप कैसे बैठे हैं, आप कैसे खड़े हैं, ये हमारा बॉडी लैंग्वेज का पार्ट है। या फिर आप बोलते वक्त, बात करते वक्त या चलते वक्त किस तरीके से चल रहे हैं, ये सारा हमारा बॉडी लैंग्वेज का पार्ट होता है। तो आपको बॉडी लैंग्वेज पर विशेष ध्यान रखना है। बॉडी लैंग्वेज भी एग्जामिनर जो इंटरव्यूअर को आप आपके बारे में काफी कुछ बयां कर देती है। तो बॉडी लैंग्वेज आपका कॉन्फिडेंट हो, यानी आपके बॉडी लैंग्वेज में कॉन्फिडेंस दिखाई देना चाहिए, ना कि नर्वसनेस। तो बॉडी लैंग्वेज जो है वो आपके कॉन्फिडेंस को बता देती है, ठीक है। कुछ केसेस में ऐसा भी होता है कि कैंडिडेट बहुत कॉन्फिडेंट है बट उसका बॉडी लैंग्वेज ऐसा है कि जो उसके बारे में नेगेटिव बता रहा है, बता रहा है कि वो कॉन्फिडेंट नहीं है। तो आपको ऐसा दिखना है इंटरव्यूअर के सामने कि आप बहुत कॉन्फिडेंट पर्सनैलिटी हैं। तो बॉडी लैंग्वेज में क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, हमेशा कहा जाता है कि जब भी interview होता है तो interview में जैसे ही आप interview रूम में घुसते हैं, interview रूम से घुसने के साथ आप जैसे ही इंटरव्यूअर के सामने बैठते हैं तब तक काफ़ी सारी चीज़ें आपके बारे में जज कर ली जाती हैं। वो क्यों, कैसे आप चल के आ रहे हैं, कैसे आपने गेट ओपन किया, आप कैसे वॉक करके आ रहे हैं, आप किस तरीके से चेयर पे बैठ रहे हैं और चेयर पर बैठने के बाद आप किस तरह के पोस्चर में बैठे हैं, ये सारी चीजें आपके बॉडी लैंग्वेज में आती हैं।
जब भी आप interview रूम में जाएं तो आपके जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट है, हो सकता है आपसे आपके सारे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी मंगाई जाए, तो आप एक अच्छी सी बिल्कुल प्रिटी फाइल अपनी तैयार करें। आप सभी बहुत सारे interview से जाने वाले हैं, तो interview के लिए एक अपनी फाइल तैयार करें जिसमें सारे डॉक्यूमेंट जो आपके प्रॉपर वे में अरेंज हो। हाँ, एक इम्पॉर्टेंट बात, आपकी जो डॉक्यूमेंट फाइल होती है बहुत सारी चीज़ें आती हैं, हालांकि मैं कोशिश करूंगी सारी आपको एक ही इस क्लास में बता पाऊं। आप जो डॉक्यूमेंट फाइल बनाते हैं उसमें सब चीज़ें होनी चाहिए, प्लस डॉक्यूमेंट फाइल जो बनाएंगे उसमें आपकी जो रिसेंट क्वालिफिकेशन है वो सबसे ऊपर हो। जैसे कि आप डिप्लोमा स्टूडेंट हैं तो आपका डिप्लोमा या आपके डिप्लोमा से रिलेटेड जो मार्कशीट्स हैं वो सबसे पहले लगी हो, then आपकी ट्वेल्थ और टेंथ और बाकी सारी मार्कशीट लगी हो। तो क्या क्या आपका सबसे पहले डिप्लोमा, जो डिप्लोमा सर्टिफिकेट है या डिप्लोमा की मार्कशीट है वो लगी हो, then आपने ट्वेल्थ की मार्कशीट लगाई हो, उसके बाद टेंथ की मार्कशीट लगाई हो। इसके अलावा आपने अगर कोई और सर्टिफिकेट कोर्स या डिप्लोमा कोर्सेज किए हैं तो वो भी आप उसमें लगा सकते हैं। नॉर्मली uh, क्या होता है, टेंथ ट्वेल्थ डिप्लोमा बीटेक इनकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट्स लगाए जाते हैं, वो आप लगाएं। और उसके बाद अगर आपने कोई, जैसे आपने ट्रेनिंग किया तो ट्रेनिंग में सर्टिफिकेट मिलता है उसको आप लगा सकते हैं, या आपने कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट किया है उसको भी आप इसमें लगा सकते हैं। तो जो डॉक्यूमेंट फाइल हो वो भी आपकी प्रॉपर तरीके से अरेंज हो। इसमें आप कोशिश करें कि आप एक पेन जरूर रख के लेके जाएं, पेन का भी एक उसमें लूप बना होता है, डॉक्यूमेंट फाइल में पेन कैरी कर सकते हैं, अपनी फोटोज आप उसमें रख सकते हैं। तो सारे डॉक्यूमेंट आपके उसमें प्रॉपरली अरेंज होने चाहिए। तो आप डॉक्यूमेंट फाइल को कैसे कैरी करते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो डॉक्यूमेंट फाइल जो होती है उसको आपको किस तरीके से कैरी करना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ जो इम्पोर्टेंट बात है कि हमारा डॉक्यूमेंट जो है वो सही तरीके से लगा हो, प्लस इसको जब आप कैरी करें तो आप इसको इस तरीके से कैरी करें, यानी आपका राइट हैंड फ्री हो और ये लेफ्ट हैंड में आपके इस तरीके से कैरी हो। आप इसे फिंगर्स और अपने एल्बो का ये जो जॉइंट है इसकी मदद से इसे सपोर्ट दे सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो इस तरीके से सपोर्ट आप इसको कर सकते हैं। ये आप देख रहे हैं मैंने एल्बो जॉइंट से यहाँ पर इसको होल्ड कर लिया और यहाँ फिंगर से ग्रैब किया हुआ है। तो आप अपनी जो डॉक्यूमेंट फाइल है उसको लेफ्ट हैंड में कैरी करें, अपना राइट हैंड फ्री रखें, क्योंकि आप गेट खोलेंगे तो आप वहां पर अनकंफर्टेबल ना हो। इसके लिए जरूरी है कि आपने जो डॉक्यूमेंट फाइल है वो प्रॉपरली होल्ड किया हो। कई बार क्या होता है नर्वसनेस में पता चला फाइल ही आपसे छूट गई, गिर गई, तो ऐसे ना करें। कॉन्फिडेंट वे में सही पोस्चर में आपको उस फाइल को कैरी करना है, अपना राइट हैंड आपको फ्री करना है। तो जैसे ही आपसे कहा जाए कि अब आप interview रूम में जा सकते हैं, तो आप बहुत ही आराम तरीके से, बहुत सहज तरीके से आपको गेट को खोलना है। ऐसे नहीं कि आपको झटके से गेट को खोलना है, तो बहुत ही प्लीजेंट वे में आपको डोर को ओपन करना है। और डोर ओपन करने के साथ जैसे आप स्टेप इन करते हैं, यानी जैसे आप रूम में एंटर होते हैं, आपका पहला कदम वहां पर जाता है, तो फर्स्ट स्टेप लेते ही आप वहां पर जरूर परमिशन लें जाने से पहले, मे आई कम इन। आप मे आई कम इन कह सकते हैं या could I please come in भी कह सकते हैं। मैं मेंशन कर देती हूँ, ये चीज भी आप लिख सकते हैं, could I please come in। ये भी एक अच्छा आ, एक सेंटेंस है। तो could I please come in ये भी आप कह सकते हैं, या नॉर्मली जो आप अभी तक आप पूछते अभी तक बोलते आ रहे हैं मे आई कम इन भी आप बोल सकते हैं। तो ये एक पोलाइट जेस्चर होता है कि आप इंटरव्यूअर से आने की परमिशन मांग रहे हैं, ये नहीं कि गेट खोला धड़ल्ले से घुस गए। तो बहुत सहज तरीके से आपको गेट को ओपन करना है, फाइल को यहाँ लेफ्ट हैंड में आपको होल्ड करना है और बहुत आराम से पहला स्टेप आपको रूम में अंदर लेना है और पहला स्टेप अंदर रखते ही आप पूछ लें कि मे आई कम इन और could I please come in. Clear? फिर आपसे ऑब्वियसली वहां से कहा जाएगा यस, नो का आंसर तो आना बहुत कम ऐसी पॉसिबिलिटी है कि आपसे कहा जाए नहीं, तो आपसे कहा जाएगा यस। और आप बहुत सही तरीके से, यानी आपकी जो चाल हो बहुत ज़्यादा तेज ना हो, बहुत धीरे ना हो, नॉर्मल आप जाएं और आपकी जो बॉडी हो बिल्कुल स्टैंड इरेक्ट हो, यानी आपके शोल्डर बिल्कुल अपराइट हो। कुछ लोग क्या होते हैं उनके शोल्डर्स ऐसे रहते हैं नीचे नहीं, तो आप अपना बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल कॉन्फिडेंट रखें, यानी आपका जो स्पाइनल कॉर्ड है, आपकी रीढ़ की जो हड्डी है वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। आप कॉन्फिडेंट वे में फाइल को होल्ड करेंगे और आपका चिन जो है बहुत ज़्यादा ऊपर ना हो, चिन बहुत ज़्यादा नीचे ना हो, बिल्कुल स्ट्रेट आपका चिन का जो यहाँ पर हमारा एक सही पोजीशन है वो मेंटेन हो और आप वॉक करके इजीली interview के टेबल के पास जाएंगे। और जब आप जाते हैं आप तब तक ना बैठे जब तक आपसे बैठने के लिए ना कहा जाए। कुछ कैंडिडेट क्या करते हैं, अपने आप ही चेयर खींची और बैठ गए, नहीं, ऐसा नहीं करना आपको। जब आपसे पूछा जाए, आपसे बैठने के लिए कहा जाएगा प्लीज सिट डाउन या प्लीज सिट, जो भी आपसे कहा जाए आप वहां पर बैठे। और जब आपसे कहा जाए प्लीज सिट डाउन तो आप हमेशा thank you जरूर बोले। जब आपसे कहा जाए, आप पूछते हैं ना मे आई कम इन, और आपसे कहा जाए यस you can, तो आप कहें thank you sir, आप अंदर आए। और चेयर पर जब बैठने के लिए आपसे कहा जाए तब भी सीट ऑफर करने के लिए आप thank you कहें। ये देखिए, ये हमारे नॉर्मल एटिकेट्स होते हैं, ये इसलिए नहीं क्योंकि आप interview देने जा रहे हैं। बीइंग अ पर्सन हम हमेशा कहा जाता है इंजीनियर बनने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप पहले बेहतर इंसान बने। तो जब भी आपके लिए कोई अच्छा काम करता है, आपको इस तरह का कुछ ऑफर करता है, तो आपको thank you वैसे भी बोलना चाहिए। तो आपको सीट ऑफर की जाए, आप thank you कहें। यहाँ इंपॉर्टेंट बात होती है कि हड़बड़ाहट में नहीं बैठना, बहुत आराम से चेयर को आपको लेना है और चेयर को बहुत आराम से आपको पुल करना है पीछे की तरफ। ये भी मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट कर देती हूँ कि चेयर को आपको किस तरीके से पुल करना है। जो हमारा चेयर का पोर्शन होता है बैक वाला, जैसे आप ये देख रहे हैं, ये हमारा पोर्शन होता है जहां पर हम बैठते हैं, हम अपना बैक सपोर्ट लेते हैं। तो आप जब चेयर पे बैठे तो चेयर को यहाँ से पकड़ के पुल करें पीछे की तरफ, यानी ये पोर्शन जो है इसको होल्ड करेंगे और एक हाथ आपका यहाँ रहेगा और इसे पीछे की तरफ ऐसे बहुत प्यार से आपको होल्ड करना है। यानी आपको इस तरीके से होल्ड करना है कि चेयर बहुत ज्यादा आवाज ना करे, आप उसको खींचने की कोशिश ना करें। अगर आप चेयर को ड्रैग करेंगे तो चेयर बहुत नॉइजी और अनप्लीजेंट सा साउंड क्रिएट करेगी, वो आपको नहीं करना। तो चेयर को ड्रैग नहीं करना, उठा के हल्के से रखना है धीरे से, ठीक है। बहुत एक सही तरीके से आप चेयर को उठा के रखेंगे, आप बैठेंगे और आपने जो भी अपनी फाइल रखी है उसको आप टेबल पे रख सकते हैं या आप अपनी लैप में भी रख सकते हैं, आपका जो डॉक्यूमेंट फाइल है, ठीक है।
अब यहाँ तक कि वो स्टेप आ गया कि अब आपसे इंटरव्यूअर जो है वो क्वेश्चन पूछ सकता है। तो यहाँ तक बहुत सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। पहला मैंने बताया आपका सीवी बहुत स्ट्रांग हो, अपीलिंग हो, आपका सीवी अट्रैक्टिव हो, सीवी में सारी चीज़ें आपने बेहतरीन तरीके से मेंशन की हो। उसके बाद फिर आपको ध्यान रखना है कि आपका बॉडी लैंग्वेज बहुत सही हो, कॉन्फिडेंस आपके बॉडी लैंग्वेज से दिखना चाहिए। आप अपनी फाइल को कैसी कैरी करेंगे, डॉक्यूमेंट फाइल को प्रॉपर तरीके से अरेंज करना है। जैसे आप रूम में घुसेंगे, घुसने से पहले आपको परमिशन लेनी है, thank you बोलना है परमिशन मिलने पे। फिर आप बहुत स्मार्टली बहुत अच्छे तरीके से आपको चल के आना है। फिर आपको सीट के लिए आप चाहें तो परमिशन मांग सकते हैं, आपको नेचुरली क्या होता है आपको कह दिया जाता है पहले कि आप बैठ सकते हैं, और वहां भी आपको thank you बोलना है और सीट को बहुत प्रॉपर तरीके से आपको पीछे हटाना है और वहां पर आपको बैठना है और एक कंफर्टेबल सिचुएशन में बैठना है। वहां भी आपको कोशिश करनी है कि आपका जो स्पाइनल कॉर्ड हो वो बिल्कुल स्ट्रेट हो, ठीक है। आपके जो हाथ हो वो इस तरीके का पोस्चर आप रख सकते हैं, ऐसे ना रखें, ऐसे ना रखें, जैसे आप फिंगर क्रॉस रखते हैं या ऐसे ना रखें तो उससे नर्वसनेस झलकती है। आप हाथ बहुत सामान्य तरीके से ऐसे रख के बैठ सकते हैं अपनी लैप में, ठीक है। आप अपनी फाइल को चाहे तो लैप में रख सकते हैं या फिर आप टेबल पर रख सकते हैं। क्लियर। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको ध्यान रखनी है। हालांकि मैंने कहा interview में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, pdp का पूरा पूरा जो हमारा कॉन्सेप्ट है interview के लिए ही बना है, तो बताना तो बहुत कुछ चाहती हूँ, लेकिन इस छोटे से सेशन में मैं चाहती हूँ आपको जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो पता लगे। अब आप जब interview के लिए जाएं तो आपका अटायर बहुत इंपॉर्टेंट है। अटायर मतलब कि आपकी वेशभूषा बहुत ज़रूरी है। तो आपका अटायर जो है यानी कि आपकी वेशभूषा वो बहुत ज़रूरी है। आप interview में कैसे कपड़े पहन के जाएं ये भी बहुत एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। तो बॉयज़ के लिए मैं सजेशन ऑब्वियसली आपको पता ही है कि आप शर्ट पहनेंगे, फॉर्मल शर्ट, आपको फॉर्मल वेयर ही पहनना है, चाहे बॉयज़ की बात करें या गर्ल्स की बात करें, तो आपको फॉर्मल अटायर कैरी करना है। उसमें आपको ध्यान रखना है कि आप लाइट कलर की शर्ट पहने और ट्राउजर्स जो हो आपका वो डार्क कलर का हो। देखिए ये वर्ड भी मैं करेक्ट कर देती हूँ, कुछ बच्चे कहते हैं ट्राउजर, ट्राउजर नहीं होता, ट्राउजर्स होता है, क्योंकि ये पेयर में होता है। तो आप शर्ट और ट्राउजर्स कैरी करें या पैंट्स जो पहनते हैं वो भी आप ले सकते हैं। और उसमें आपको ध्यान रखना है कि ये डार्क और लाइट के कॉम्बिनेशन में चलती है। शर्ट आपका लाइट हो तो ट्राउजर्स आपका डार्क होना चाहिए, या फिर शर्ट आपका डार्क हो तो ट्राउजर्स आपकी लाइट होनी चाहिए। बट interview के केस में नॉर्मली शर्ट हमारी लाइट कलर की और ट्राउजर्स हमारे डार्क कलर के होते हैं। इसके अलावा और छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना है। कोशिश करें interview में आप वॉच जरूर पहनकर जाएं। वॉच पहनने से पंक्चुअलिटी शो होती है, आपकी पर्सनैलिटी के बारे में एक फैक्टर पता चलता है कि बंदा समय का क्या करता है, पालन करता है, यानी टाइम को इंपॉर्टेंस देता है। तो आप वॉच कैरी करें, चाहे बॉय हो चाहे गर्ल हो। इसके अलावा अगर बॉयज की बात करें तो आपने शू जिस कलर के पहने हो आप बेल्ट भी उस कलर की पहने। For example if you are wearing black shoe, अगर आपने ब्लैक शूज पहने हैं तो आप बेल्ट भी ब्लैक ही कैरी करें। आपने ब्राउन शूज पहने हैं तो आप ब्राउन बेल्ट ही कैरी करें। क्लियर।
सेम कॉन्सेप्ट हमारा गर्ल्स के लिए भी होता है। गर्ल्स के केस में जैसे नॉर्मली आप हैंड पर्स अगर वेयर करके जा रहे हो तो फीमेल या लेडीज के केस में होता है कि जो पर्स का कलर हो वही आपके फुटवेयर का कलर हो, ठीक है। अब यहाँ पर इसके अलावा और बहुत सारी चीजें आती हैं। फ्रेग्रेंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है हमारी बॉडी में। जो हमारे बायोलॉजिकल पार्ट हैं वो तो हमारे इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं, बट और बहुत सारी एसेसरीज होती हैं जो कि हमारी पर्सनैलिटी का इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि आपने वॉच पहनी है, आपने किस तरह की रिंग पहनी है। रिंग का भी कॉन्सेप्ट होता है। रिंग आप अगर लेफ्ट हैंड में अगर मैंने इस फिंगर में रिंग पहनी है तो आपको राइट में भी इसी फिंगर में रिंग पहनना चाहिए। गर्ल्स अगर नेल पेंट लगा के जा रही हैं तो नेल पेंट बहुत लाइट लाइट हो। बॉयज के लिए आपके नेल्स प्रॉपरली कट हो, ऐसे ना हो कि आपके नेल्स बड़े हुए हैं, गंदे हैं, क्योंकि जब हम बोलते हैं तो हमारे हाथों पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, तो आपके जेस्चर का इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना कि आपके जो हैंड्स हो वो नीट एंड क्लीन हो। इसके अलावा अगर आपने डियो या परफ्यूम लगाया है तो बहुत लाइट फ्रेग्रेंस का आप लगाएं, बहुत ज़्यादा हार्श ना हो उसकी फ्रेग्रेंस। हो सकता है उसकी फ्रेग्रेंस आपके इंटरव्यूअर को परेशान कर दे या बड़ा अजीब सा माहौल रूम में बना दे। तो आप जो हेयर ऑयल लगा के जा रहे हैं, कुछ लोग क्या करते हैं आंवला का तेल लगा लेते हैं जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस का होता है, पर्सनली मुझे पसंद नहीं है। तो हो सकता है कोई interview ऐसा हो जिसको पसंद ना हो और आपने इतनी ज़्यादा फ्रेग्रेंस वाला ऑयल लगा लिया जो कि बहुत अजीब सा सिचुएशन क्रिएट कर दे। तो आप हेयर ऑयल जो लगा रहे हैं या टेल्कम पाउडर अगर आप यूज़ करके जा रहे हैं या आपने डियो परफ्यूम लगाया है तो वो बहुत लाइट फ्रेग्रेंस का हो जो कि अनप्लीजेंट ना हो। क्लियर? तो ये चीज़ें भी आपके रूम में एंटर होते ही पता चल जाती हैं। आप रूम में एंटर हुए नहीं कि आंवले के तेल की खुशबू ने दिमाग खराब कर दिया इंटरव्यूअर का, तो interview तबाह होना तय है। तो आप ये चीज़ों का भी ख्याल रखें। आपने एसेसरीज क्या पहनी है उनका भी आपको ध्यान रखना है। टाई पहनी है तो टाई प्रॉपर तरीके से आपने लगाई हो। गर्ल्स के केस में अगर आप शर्ट और ट्राउजर्स पहन के जा रही हैं तो आप शर्ट ट्राउजर्स, बॉयज़ के केस में भी जो भी आप पहन रहे हैं वो प्रॉपर फिटिंग का हो, बहुत ज़्यादा लूज ना हो, बहुत ज़्यादा टाइट ना हो। आपको कलर सिलेक्शन बहुत प्रॉपरली करना है कि सिलेक्शन ऑफ कलर जो हो वो फॉर्मल हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, कुछ बच्चे ऐसे क्या करते हैं कि नया पैंट शर्ट लेकर रखते हैं और सोचते हैं उसे interview के दिन ही निकालूंगा। नहीं, आपको जो भी कपड़े पहनने हैं उसका पहले एक बार ट्रायल जरूर ले लें। कई बार क्या होता है हमने उसे बॉक्स में सजा के रखा है लेकिन जब हमने पहना तो वो उतनी प्रॉपर फिटिंग का नहीं है, या उसका कपड़ा बहुत ज़्यादा ऐसा है जिससे हमें अननेसेसरली स्वेटिंग हो रही है, स्वेटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, या नए कपड़े में जो अलग सी महक आती है प्रिंट की वो एक अनप्लीजेंट स्मेल हो सकती है। और भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं। हो सकता है स्टिच कहीं से निकल गया हो या हो सकता है कहीं से वो फट गया हो। तो आप पहले उसका ट्रायल ले लें। जो कपड़े आपको पहन के जाना है interview में उसका ट्रायल एक दिन पहले, दो दिन पहले आप ले सकते हैं, उन्हें प्रॉपरली आयरन करके रख सकते हैं। अगर आप interview देने कहीं दूर जा रहे हैं तो कोशिश करें वो शर्ट पहनकर ना जाएं जो आपको interview में पहननी है। आप एक ऑल्टरनेटिव शर्ट पहन कर जाएं या टी शर्ट जो भी आप पहन सकते हैं। interview स्पॉट पर जाके उसे चेंज करें ताकि बिल्कुल नीट एंड क्लीन कपड़ों में आप हों। तो ये छोटी छोटी बातें होती हैं जो आपकी पर्सनैलिटी के बारे में बहुत कुछ बताती हैं। तो इन सारी चीज़ों का जो ट्रायल है आप पहले ही ले लें। अब इंपॉर्टेंट बात हमारी आती है कि क्वेश्चन आपसे क्या क्या पूछे जा सकते हैं।
आपसे पहला ही क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है tell me something about yourself. पहला क्वेश्चन जो बनता है tell me something about yourself, यानी आप अपने बारे में कुछ बताइए। हालांकि सारी जो आपकी डिटेल होती है, आपकी पर्सनल, प्रोफेशनल, सब आपके सीवी में मेंशन होती है, लेकिन फिर भी इंटरव्यूअर आपसे ये क्वेश्चन पूछता है, वो जानना चाहता है कि आप अपने बारे में कितना जानते हैं, आप अपने बारे में कितना कॉन्फिडेंट हैं, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स भी यहाँ से चेक किए जाते हैं। तो अगर आप इंग्लिश में अच्छे हैं, आपका कम्युनिकेशन इंग्लिश में अच्छा है, तो ही आप कोशिश कीजिएगा इंग्लिश में बोलने की। अगर आपकी इंग्लिश टूटी फूटी है, आप इंग्लिश में कॉन्फिडेंट नहीं है, तो वहां पर एक्सपेरिमेंट नहीं कीजिएगा। आप जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल हैं आप उस लैंग्वेज में ही बोलिएगा, ठीक है। तो यहाँ आपसे पूछा जाए tell me something about yourself, तो आप सिंपली अपने बारे में बताएंगे, आप अपना नाम बताएंगे। जैसे मैं अगर अपना इंट्रोडक्शन दूंगी तो मैं कहूंगी I am Monika Pal, I am pursuing diploma. Obviously आप डिप्लोमा फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं। I am pursuing diploma in electrical engineering, मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा कर रहा हूँ या कर रही हूँ, जो भी आप बोले आप इसके बारे में बताएंगे, ठीक है। I have scored इतने परसेंटेज, आपने जितने भी परसेंटेज रिसेंटली स्कोर किए हो वो आप बता सकते हैं। और फिर आप अपनी पर्सनल डिटेल बता सकते हैं कि आपके फैमिली में कौन कौन है। I have two brothers, I have one sister, जो भी आपके फैमिली में मेंबर्स हैं उनके बारे में बता सकते हैं। अपने पेरेंट का ऑक्यूपेशन बता सकते हैं कि मेरे फादर ये करते हैं, ठीक है। और बिल्कुल कॉन्फिडेंट वे में बताएं, भले आपके फादर फार्मर हैं, भले आपके फादर लेबर हैं, भले आपके फादर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, तो आप जैसे भी आपके पेरेंट जो भी उनका प्रोफेशन है उसको बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ आपको बताना है, झिझकना नहीं है। आप आप अपना थोड़ा सा प्रोफेशनल यानी एजुकेशनल ब्रीफिंग करेंगे, फिर उसके बाद अपनी पर्सनल डिटेल लेके सम अप करेंगे। लास्ट में आप अपनी हॉबीज और इंटरेस्ट बता सकते हैं। हॉबीज और इंटरेस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। हॉबीज और इंटरेस्ट में आपको बताना है कि आपको क्या क्या चीज़ें पसंद है। हॉबीज में अगर कुछ लोगों के केस में तो उनकी हॉबीज होती है, कुछ ऐसे महान भी होते हैं जिनकी हॉबीज नहीं होती। तो अगर आप ऐसे पर्सन हैं तो आप हॉबीज में न्यूट्रल हॉबीज ले सकते हैं। जैसे बर्ड फीडिंग एक हॉबी हो सकती है कि आपको पक्षियों को दाना देना बहुत पसंद है। काइट फ्लाइंग एक न्यूट्रल हॉबी हो सकती है, यानी आपको पतंग उड़ाना बहुत पसंद है, जिससे पता चलता है, काइट फ्लाइंग से पता चलता है कि आप fun loving type of person हैं। बर्ड्स फीडिंग से आपको पता चलता है कि आप आप में दयालुता बहुत ज़्यादा है, है ना, आप में काइंडनेस बहुत ज़्यादा, काइंड टाइप ऑफ पर्सन है। तो हर एक हॉबी आपके बारे में काफ़ी कुछ बताती है, तो हॉबी आप इस तरह की मेंशन करें। क्लियर? तो यहाँ आपको अपने बारे में बताना है कि आप अपने बारे में क्या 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 बताना चाहते हैं। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन जो बन सकता है यहाँ पर, ये भी अक्सर पूछा जाता है interview में, where do you see yourself in five years, where do you see yourself in five years? आप आने वाले पांच सालों में अपने आप को कहाँ देखते हैं? अब यहाँ तो अगले पांच मिनट का नहीं पता। अब स्टूडेंट्स उतने कंफ्यूज रहते हैं कि डिप्लोमा में भी किसी ने धक्का दिया, एडमिशन ले लिया, कुछ लोगों का कुछ एम ही नहीं होता, ऑब्जेक्टिव नहीं होता है ना। जैसे कहा भाई अगर कर रहा है डिप्लोमा तो कर लेते हैं, दोस्त अगर डिप्लोमा कर रहा है तो कर लेते हैं, कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होता, तो पाँच सालों का तो किसको पता है। लेकिन फिर भी ये पूछा जाता है। क्यों पूछा जाता है? वो देखना चाहते हैं कि आपकी दूरदर्शिता कैसी है, आप अपने जीवन में क्या लक्ष्य लेकर बैठे हैं, आपकी आने वाले पाँच समय पाँच सालों की कोई प्लानिंग है कि नहीं है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। तो आप इसका भी बहुत स्मार्टली आपको आंसर करना है कि मैं अपने आप को पाँच सालों में एज ए जूनियर इंजीनियर इस एक पर्टिकुलर फॉर्म में चाहता हूँ, या एक एक वेल रेपुटेड फॉर्म में आने वाले पाँच सालों में अपने आप को एक जूनियर इंजीनियर की तरह देखता हूँ, और उस आने वाले पाँच समय में अपने आप को पर्सनली प्रोफेशनली अपडेटेड पर्सन की तरह देखता हूँ। यानी पाँच सालों में मैं चाहता हूँ कि मैं आने वाले पाँच सालों में किसी अच्छी वेल रेपुटेड जो एक ऑर्गेनाइजेशन हो उसमें एज ए JE सेलेक्ट हूँ और मैं पर्सनली प्रोफेशनली एक बेहतर इंसान भी बनूँ, ये मैं पाँच सालों में अपने आप को देखता हूँ। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको भी बहुत अच्छे से आंसर करना है। अब इसके अलावा एक और जो ट्रिकी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि why should I select you, मैं आपको क्यों सेलेक्ट करूं? भाई आपको क्यों सेलेक्ट करूं? कैंडिडेट तो बहुत सारे लाइन में बैठे हैं, आप ही क्यों? तो आप इस केस में बहुत ही कॉन्फिडेंस से बताएंगे कि I am the most suitable person for this job, मैं इस जॉब के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल पर्सन हूँ। हालांकि और भी बहुत सारे कैंडिडेट, बहुत सारे एप्लीकेंट इस जॉब के लिए आए हैं, लेकिन जो मेरी टेक्निकल एबिलिटी है, मेरी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, वो इस जॉब के लिए, इस रोल के लिए ज़्यादा रिलेवेंट है और मैं बहुत ज़्यादा डेडिकेशन के साथ, बहुत ज़्यादा कंसर्न के साथ इस कंपनी में काम कर पाऊंगा, इसलिए मैं इस जॉब के लिए सबसे ज़्यादा उम्मीदवार, सबसे ज़्यादा योग्य कैंडिडेट हूँ, ये आपको बताना है। क्लियर? उसके अलावा और आपसे क्या पूछा जाता है कि why you want to join this job, आप ही इस जॉब को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, why do you want to join this job, join us या ज्वाइन the job, जो आपसे पूछा जाए कि आप हमें क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। इसके लिए हम आपको थोड़ा सा होमवर्क करके जाना होगा। जिस भी कंपनी का interview आप देने जा रहे हैं उस कंपनी के बारे में थोड़ी सी जानकारी इकट्ठा करके जाएं। जिस भी आप पर्टिकुलर कंपनी के लिए जा रहे हैं, भले वो किसी भी फील्ड से रिलेटेड हो, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल, जो भी है, आप उस कंपनी के बारे में थोड़ी डिटेल गूगल पर सर्च करके जाएं, उसके बारे में सारी जानकारी, उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, प्रेजेंट सिनेरियो, सब कुछ आपको पता हो।
और आप बताएं कि मैं इस कंपनी को इसलिए ज्वाइन करना चाहता हूं क्योंकि ये कंपनी एक बहुत वेल रेपुटेटेड फर्म है, बहुत अच्छी कंपनी है, जिसका इस साल मतलब अगर कोई एडवर्टीजमेंट आया हो या कोई न्यूज़पेपर में कोई अचीवमेंट हो तो अचीवमेंट आप गिना सकते हैं कि जिसको कंपनी ऑफ the year चुना गया है, या फिर जहां पर हंड्रेड परसेंट एम्प्लॉय सेटिस्फेक्शन है, यहाँ पे काम करने वाले एम्प्लॉय बहुत ज़्यादा खुश हैं और यहाँ का एनुअल टर्नओवर इतना अच्छा है जो कि एक ग्रोइंग कंपनी के रूप में लोगों के सामने उभर रही है। तो इसलिए मैं आपकी कंपनी को हैप्पीली ज्वाइन करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि इस डेवलपिंग और इस ग्रोइंग कंपनी का मैं भी हिस्सा बन जाऊँ। ठीक है, अब और क्या पॉसिबल क्वेश्चन बन सकते हैं जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, वो है सैलरी एक्सपेक्टेशन। हालांकि जब हम बात करते हैं पे स्केल जो होता है बहुत सारी कंपनीज का फिक्स होता है कि आप एज ए JE जब सेलेक्ट होके जा रहे हैं तो वहाँ पे पे स्केल फिक्स होता है, लेकिन कुछ जगह पे स्केल फ्लोटिंग नेचर का भी होता है, यानी ये कैंडिडेट पर भी डिपेंड करता है, यानी पे स्केल नेगोशिएबल हो सकता है कि कोई बंदा छः पे आने को तैयार है तो उसे छः पे रख लेंगे, कोई आठ पे आने को तैयार है वो ज़्यादा एलिजिबल है तो उसे आठ पे भी रख लेंगे, कुछ को दस पे भी रख लेते हैं। तो कैंडिडेट टू कैंडिडेट भी कई बार हमारा पे स्केल वेरी करता है। तो यहाँ पर जब आपसे सैलरी एक्सपेक्टेशन पूछी जाएगी तो भाई सोच तो ये होती है कितने में भी रख लो रख लो, ठीक है। अब डिप्लोमा वाले कैंडिडेट तो ये सोचते हैं कि भाई जॉब लग जाए ये जरूरी है फिलहाल, तो चाहे छह हज़ार में रख लो, पाँच हज़ार में रख लो या दस हज़ार में रख लो। सैलरी की एक्सपेक्टेशन तो सोची नहीं थी अभी, तो फिलहाल ये सोचा बस कैसे करके सिलेक्शन हो जाए, सैलरी के बारे में तो सोचा ही नहीं। तो सैलरी एक्सपेक्टेशन जब आपसे पूछी जाए तो आप सैलरी का स्केल बता सकते हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं I expect a salary from ten to fifteen thousand, भाई मैं दस से पंद्रह हजार के बीच की सैलरी एक्सपेक्ट करता हूँ, या I expect a salary from fifteen thousand to twenty thousand, मैं पंद्रह से बीस हजार की एक सैलरी एक्सपेक्ट करता हूँ। तो आप रेंज बताएं, ना कि एक स्पेसिफिक वैल्यू बताएं, यानी कि भाई मैं तो दस हजार ही लूंगा, नहीं, या मैं तो मैं तो पंद्रह हजार पे आऊंगा, उससे कम पे मैं नहीं आऊंगा। तो आप क्या करें, सैलरी का स्केल बता सकते हैं। इसमें भी आप मेंशन कर दें कि this scale is negotiable, यानी आप जरूरत पड़ने पर उन्नीस बीस कम ज्यादा कर सकते हैं। हो सकता है आपने स्केल बताया हो दस से पंद्रह और कंपनी आपको नौ हजार ऑफर करे, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप नौ हजार पे शायद एग्री हो जाए। तो आप बता दें कि हमारा जो एक्सपेक्टेड पे स्केल है वो उतने से इतने के बीच हो सकता है एंड it is negotiable, यानी आप इसको जरूरत के अनुसार कम ज्यादा कर सकते हो। इसके अलावा आपसे कई बार पूछ लिया जाता है जब आप सी ऑफ करते हैं, यानी अब जैसे ही आपसे पूछ लिया जाता है कि ठीक है आप आप जितना उनको पूछना था उन्होंने पूछ लिया। अब यहाँ पर ध्यान रखना है आपको, कई बार टेक्निकल क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। नॉर्मली क्या होता है, जो interview लेते हैं वैसे हमारे एच आर टीम से बिलोंग करते हैं जो कि नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड से होते हैं, तो टेक्निकल क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाते, लेकिन कुछ केसेस में टेक्निकल एक्सपर्ट भी interview interview पैनल में बैठे होते हैं। यानी interview पैनल में जरूरी नहीं है एक ही व्यक्ति बैठा हो, एक से ज्यादा दो तीन लोग भी बैठे हो सकते हैं जो कि बारी बारी आपसे सवाल पूछ सकते हैं। तो आपसे टेक्निकल क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे अगर, तो आप टेक्निकल पोर्शन की तैयारी करके जाएं, या कुछ जगह क्या होता है टेक्निकल पोर्शन नहीं पूछे जाते, ये डिपेंड करता है आपके कंपनी जो भी पर्टिकुलर फर्म है वो किस तरीके से interview कंडक्ट कराती है। अब लास्ट में चलते चलते आपसे पूछ लिया जाता है एनी क्वेश्चन एनी क्वेरी, कि आपके मन में कोई क्वेरी तो नहीं है, आपके मन में तो कोई क्वेश्चन नहीं है, तो या तो सिंपली आप नो कह सकते हैं, नो I am fine, अब मुझे कुछ नहीं पूछना इस तरीके का, या फिर आप कह सकते हैं कोई प्रोडक्टिव क्वेश्चन पूछ सकते हैं। प्रोडक्टिव क्वेश्चन कैसे, यानी आप कंपनी के बारे में पूछ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने कंपनी के बारे में स्टडी कर लिया, आपने देखा सब कुछ, तो आप पूछ सकते हैं कि क्या एनुअल टर्नओवर है कंपनी का, या कंपनी की जो पर्टिकुलर अगर कोई सिस्टर कंसर्न ब्रांच है उसके बारे में कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं। कंपनी का मोस्ट फेमस प्रोडक्ट पूछ सकते हैं कि मोस्ट सेलिंग या मोस्ट फेमस प्रोडक्ट कौन सा है। ये कुछ चीज आप जो कि रिलेवेंट हो, रिलेवेंट टू कंपनी हो और प्रोडक्टिव क्वेश्चन हो, वो आप उससे पूछ सकते हैं। ये तभी संभव है जब कंपनी के बारे में आप स्टडी अच्छे से करके जाएंगे। तो ये हमारे कुछ पॉसिबल क्वेश्चन हैं जो interview में आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। इसके अलावा मैंने बताया सी वी आपको अच्छे से बनाना है, डॉक्यूमेंट फोल्डर अच्छे से मेंटेन करना है, कॉन्फिडेंस का ध्यान रखना है, घबराना बिल्कुल नहीं है, नर्वसनेस नहीं वहां पर होनी चाहिए। जो भी बोले कॉन्फिडेंस के साथ बोले, आप जिस भी भाषा में बोले, हिंदी में बोले, इंग्लिश में बोले, कॉन्फिडेंस के साथ बोले। बॉडी लैंग्वेज का ध्यान रखें, आप क्या पहन रहे हैं अपने अटायर का ध्यान रखें। अटायर के साथ जो जो आप एसेसरीज पहन रहे हैं, आपने रिंग पहनी है, आपने ब्रेसलेट पहना है या आपने वॉच पहना है, उनका भी ध्यान रखें कि वो फॉर्मल कैटेगरी में ही आते हो। आपने परफ्यूम, डिओ, पाउडर, टेलकम या फिर किसी तरह का हेयर ऑयल लगाया तो उसकी फ्रेग्रेंस का ध्यान रखें। ये इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं। प्लस शूज आप पहने तो शूज ऐसे हो जो कि नॉइजी ना हो। कुछ शूज ऐसे होते हैं चलते वक्त बहुत आवाज करते हैं तो अनकंफर्टेबल आपके लिए भी हो जाते हैं और साथ साथ दूसरे के लिए भी डिस्कम्फर्ट पैदा कर सकते हैं। तो आपका जो फुटवेयर हो वो ऐसा हो जिससे आप इजीली वॉक कर पाओ। तो ये छोटे छोटे टिप्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। और interview में इन क्वेश्चंस जो कि मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, इनको आपको ध्यान में रख के जाना है। I hope आप सभी को ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी और आपको ये सेशन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। आप सभी को interview के लिए all the best. I hope आप सभी का सिलेक्शन जल्दी ही हो जाए। JE CLASSES Meerut परिवार की पूरी टीम की बेस्ट विशेष आप सभी के साथ है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।